dunki ने पांचवें दिन पार किया 128 करोड़ का आंकड़ा, दुनिया भर में कमाए इतने। शाहरुख खान की फिल्म dunki 21 दिसंबर को रिलीज हुई थी। फिल्म ने पहले दिन करीब 30 करोड़ का बिजनेस किया। फिल्म की रिलीज को पाँच दिन पूरे हो चुके हैं और पांचवें दिन इनके कुल बाईस दशमलव पाँच करोड़ रुपए का बिजनेस किया, जिसके बाद dunki का कुल कलेक्शन एक सौ अट्ठाईस दशमलव एक तीन करोड़ हो गया है। दुनिया भर में शाहरुख खान की फिल्म का dunki बज रहा है। dunki का मुकाबला प्रभास स्टारर सालार से हो रहा है। यह फिल्म dunki के एक दिन के बाद रिलीज हुई थी, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर इससे काफी आगे निकल गई है। dunki ने ओपनिंग डे पर लगभग 29 करोड़ का कलेक्शन किया था। दूसरे दिन ये आंकड़ा और भी कम हुआ और फिल्म ने महज 20 करोड़ में सिमट गई। तीसरे दिन फिल्म ने पच्चीस दशमलव छह एक करोड़ का बिजनेस किया और चौथे दिन dunki ने सबसे अधिक कमाई की। फिल्म का इस दिन का कलेक्शन तीस दशमलव सात करोड़ रहा। शुरुआती आंकड़े के मुताबिक पांचवें दिन dunki ने बाईस दशमलव पाँच जीरो करोड़ का बिजनेस किया, जिसके बाद फिल्म का कुल कलेक्शन एक सौ अट्ठाईस दशमलव एक तीन करोड़ हो गया। शाहरुख खान की dunki भले ही बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कमाई नहीं कर रही है, लेकिन उनकी इस साल की अन्य दो फिल्में ने कई रिकॉर्ड तोड़े। किंग खान की पठान ने साल की बेहतरीन शुरुआत की, वहीं जवान ने भी रिकॉर्ड तोड़ कमाई की थी। किंग खान का ये फिल्म कमाई के मामले में भले ही उन दोनों फिल्मों को टक्कर ना दे पाए, लेकिन इसे दर्शक खूब पसंद कर रहे हैं। dunki को राजकुमार हिरानी ने डायरेक्ट किया है। फिल्म में शाहरुख खान के अलावा तापसी पन्नू, बोमन ईरानी, सतीश शाह, विकी कौशल और विक्रम कोचर भी अहम भूमिका में हैं।